नमस्कार, ronty kitchen में आपका स्वागत है। आज मैं आपको पपैया यानी हिंदी हिंदी में पपीता, उड़िया में अमृतभंडा, उसी के बारे में आज मैं हेल्दी टिप्स, पपैया लीफ यानी पत्ते का जूस का गुण और नुकसान एंड ब्यूटी टिप्स के बारे में बोलूँगी। पहले मैं पपीता की हेल्थ टिप्स के बारे में शुरू कर रही हूँ। पपीता खाने के फ़ायदे जानकर आप चौंक जाएंगे। क्या आपको मालूम है कि पपीता एक ऐसा फल है जो साल भर हमें आसानी से मिल जाता है। कोई लोगों ने पपीता का पेड़ अपने घर के आसपास खाली ज़मीन में लगाते हैं, क्योंकि ये ऐसा फल है कच्चे होने पर भी इस्तेमाल किया जा सकता है। ये फल तथा सब्जी दोनों ही रूप में उपयोगी होती है। कच्चे पपीते में विटामिन ए और विटामिन सी भरपूर मात्रा में पाए जाते हैं। साथ ही पपीते को आयुर्वेदिक शास्त्र में लाइलाज बीमारियों को दूर करने वाले भी माना जाता है। आज हम आपको पपीते से होने वाले कुछ ऐसे चमत्कारी फायदे के बारे में बताएंगे, जिन्हें जानकर आप भी हैरान हो जाएंगे। पपीते कोलेस्ट्रॉल कम करने के लिए। पपीते में उच्च मात्रा में फाइबर मौजूद होता है। साथ ही पपीते में विटामिन सी और एंटीऑक्सीडेंट की मात्रा भी भरपूर होती है। इन्हीं गुणों के कारण ये कोलेस्ट्रॉल को नियंत्रित करने में काफ़ी मददगार है। पपीते वेट घटाने में भी उपयोगी है। क्या आपको मालूम है कि एक मध्यम आकार के पपीते में 120 कैलोरी होती है? अगर आप अपने बढ़ते हुए वेट से परेशान हो तो ये आ, आप अपने वजन घटाने बारे में सोच रहे हो तो आप अपनी डाइट में अब पपीते को ज़रूर शामिल करें, क्योंकि फाइबर्स मौजूद होते हैं जो वजन घटाने में भी मददगार होते हैं। पपीता रोग प्रतिरोध क्षमता बढ़ने में उपयोगी है। अगर हमारी रोग प्रतिरोध क्षमता अच्छी हो तो हमें बीमारियों से लड़ने की ताकत मिलती है और बीमारियों भी हमसे दूर भागती है। पपीता हमारे शरीर के लिए आवश्यक विटामिन सी की कमी को पूरा करता है। ऐसे में अगर आप रोज़ाना कुछ मात्रा में पपीता खाते हैं तो आपके बीमारी होने की आशंका ना के बराबर हो जाती है। तो फिर आप जान गए पपैया खाने का क्या फ़ायदा है।
अभी हम चलते हैं पपीता का पत्ता का जूस का गुणों और नुकसान के बारे में। क्या आपको पता है पपाया का लीफ का जूस भी हेल्थ के लिए क्या बेनिफिट है? सबसे पहले मैं आपको बताती हूँ पपीता के पत्ते का जूस का फ़ायदा। पहले पपीते को पत्ते को अच्छी तरह साफ करके पीसकर या निचोड़कर इसे तैयार करते हैं। पपीते की तरह इसे भी औषधीय गुण पाया जाता है। पीने के लिहाज से भी ये बहुत उपयोगी जूस माना जाता है। पपीते के पत्ते में मौजूद पोषक तत्व के बारे में जान लीजिए आप। इसमें विटामिन ए, बी और सी पाया जाता है। अभी जानते हैं पपीते पत्ते के जूस के बारे में। पपीते के तीन या चार ताज़े पत्ते ले लीजिए। इन पत्तियां को अच्छी तरह से धो लो। इनको छोटे-छोटे टुकड़े करके और ब्लेंडर में डाल दें। अच्छी तरह से पीसने के बाद इसे किसी कपड़े या छन्नी की मदद से छान लें। इस तरह से जो रस निकलेगा वही आपका पपीता का पत्ता का जूस है। इसमें मौजूद पोषक तत्व का वजह से शरीर में बैड कोलेस्ट्रॉल जमा नहीं हो पाता, जिसे लीवर और हार्ट स्वस्थ रहता है। पपीते की पत्ते की मौजूद एंटीऑक्सीडेंट होने से डेंगू के जीवाणु मरते हैं और मांसपेशियों में दर्द, तेज बुखार और जोड़ों की दर्द से राहत मिलती है। डेंगू के दौरान इसके सेवन से प्लेटलेट काउंट तेज़ी से बढ़ती है और मरीज की हालत में भी तेज़ी से सुधार होता है। अंत में जान लेते हैं पपीते की पत्ते की जूस पीने से क्या नुकसान होते हैं। कुछ विशेष परिस्थितियों में भी पपीते पत्ते की जूस पीने से नुकसान होते हैं, जैसे गर्भवती होने के दौरान ये गर्भधारण करने के दौरान इसे पीने से गर्भपात का खतरा होता है। जिन्हें पपीते की पत्ते की एलर्जी होती है उन्हें इसका सेवन ज़्यादा नहीं करना चाहिए। यदि आप मेडिसिन का सेवन कर रहे हैं तो इसे पीने से पहले एक बार अपने डॉक्टर की राय ज़रूर लेना चाहिए। तो ये था पपैया की पत्ते के हेल्थ बेनिफिट और नुकसान के बारे में। अभी हम बातें करेंगे पपीता की ब्यूटी टिप्स के बारे में। पपीता हमारे स्किन के लिए बहुत ही अच्छा होता है। अगर हम पपीता हमारे स्किन के लिए यूज करते हैं तो हमारे स्किन के रिंकल चले जाते हैं, पिंपल चले जाते हैं और स्किन में अनोखा विचार आते हैं। पपीते के अंदर विटामिन ए, विटामिन सी और एंटीऑक्सीडेंट, पोटेशियम से पोषक तत्व पाए जाते हैं।
ये सारे तत्व हमारे स्किन की अच्छी निखार के लिए है, बहुत ही इम्पोर्टेंट है। तो आज से आप ब्यूटी प्रोडक्ट को बाय बाय कर दीजिए। तो आप पपीते के कुछ लाभदायक ब्यूटी टिप्स सुनिए, जिनकी मदद से आपको सुंदर सी त्वचा मिल जाएगी। पहले मैं आपको बताऊंगी चेहरे के कालापन और रूखापन हटाने के लिए आपको चाहिए पपीता, हनी और नींबू का रस। हनी में एंटीऑक्सीडेंट और बैक्टीरिया तत्व होते हैं। विटामिन सी का भरपूर स्रोत होता है नींबू। लेमन की वजह से चेहरे पर अजब सा निखार होता है। अभी आपको पपीते के कुछ टुकड़े लेना है और उनको मैश कर लेना है। इसके अंदर आपको दो टेबलस्पून शहद और एक चम्मच लेमन का रस मिलाना है। इन तीनों को एकत्रित मिलाकर 15 से 20 मिनट तक चेहरे पर लगा लेना है। हफ्ते में ये ब्यूटी टिप्स का प्रयोग एक या दो दिन जरूर करिए। इसकी वजह से आपके चेहरे पर जो भी कालापन है या रूखापन है वो चला जाएगा। इसके बाद मैं आपको दूसरा ब्यूटी टिप्स बताऊंगी पिंपल के बारे में। आपके चेहरे पर बहुत सारा मुहासे है तो डरिएगा मत, आपको चाहिए पपीता। पपीते को अपने चेहरे पर रगड़िए, खास तौर पर उस जगह रगड़िए जहां पर अपना पिंपल हो। ऐसे करने से धीरे धीरे पिंपल चला जाएगा। इस प्रयोग के आप रोज़ाना कर सकते हैं। और लास्ट ब्यूटी टिप्स है बताऊंगी रिंकल के बारे में। इसके लिए आपको चाहिए चंदन पाउडर और पपीता एंड शहद। इन तीनों को आपको अच्छे से मिलाना है और चेहरे पर 15 से 20 मिनट तक लगाना है। ऐसे आप हफ्ते में एक से दो बार करें। ऐसे करने से आपका त्वचा निखर ही जाएगा, साथ ही साथ रिंकल भी कम हो जाएगी और आगे भी नहीं होगी। आपका त्वचा हमेशा जवां रहेगी। दोस्तों, ये था पपैया का अनोखा ब्यूटी टिप्स। प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक एंड शेयर ज़रूर कीजिए और अपनी कीमती कमेंट मुझे दीजिए। चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और कुछ न्यू वीडियो लेकर फिर आपके पास ज़रूर आऊँगी।